कक्षा प्रथम में प्रथम पाठ हम लोग देखते हैं, स्वर के बारे में है। तो हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सर्वप्रथम सुनने का काम करेंगे, उसके बाद जो है हम लोग साथ साथ में पढ़ेंगे। प्रथमः पाठः, ये क्या है, कौन सा पाठ है ये? तो प्रथमः पाठः, प्रथम पाठ है। कौन सा पाठ है ये? प्रथमः पाठः, प्रथम पाठ है ये। क्या है चैप्टर का नाम क्या है ये? स्वर के बारे में है। तो ये स्वराह, स्वराह। अब हम लोग देखते हैं आगे क्या-क्या स्वर से ये लिखा हुआ है। तो अ से देखते हैं हम लोग क्या लिखा हुआ है। अ से लिखा है अश्वः। अ से क्या लिखा हुआ है? अश्वः, अश्वः। पांच पांच बार बोलने की कोशिश करेंगे, एक एक शब्दों को पांच पांच बार बोलेंगे हम लोग। अ से अश्वः, अ से अश्वः, अ से अश्वः, अश्वः, अश्वः। अश्व माने क्या होता है? अश्व माने घोड़ा होता है। अश्व माने घोड़ा होता है। बार बार शब्दों को हम लोग पढ़ेंगे। अश्वः, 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 अश्वः। अब हम लोग आ से पढ़ते हैं। आ से क्या होता है इसके बारे में देखते हैं। आ से आम्रम होता है। आम्रम मतलब आम होता है। तो हम लोग पांच बार पढ़ेंगे इसको। आम्रम, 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 आम्रम। आम्रम से आम होता है। अब छोटी ई से हम लोग देखते हैं। छोटी ई से इष्टिका। इष्टिका मतलब क्या है? इष्टिका मतलब ईंट है, ईंट। तो हम लोग देखेंगे इष्टिका, इष्टिका, इष्टिका।
इष्टिका, ई से इष्टिका, छोटी से इष्टिका, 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 इष्टिका। इष्टिका मतलब ईंट। इष्टिका, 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 इष्टिका। अब हम लोगों ने देखा है यहाँ पे अ से अश्वः, आ से आम्रम और छोटी ई से इष्टिका। अब हम लोग देखते हैं बड़ी से एक छुहु, एक छुहु, एक छुहु, एक छुहु। ई से क्या है? बड़ी ई से क्या है? बड़ी से एक छुहु, एक छुहु, एक छुहु। पांच पांच बार बोलेंगे हम लोग। एक छुहु, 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 एक छुहु। एक छुहु मतलब ईख। ये हम लोग देखते हैं छोटा ऊ। ये क्या है? किस चीज का ये चित्र है? तो ये ऊंट का चित्र है। ऊंट को Sanskrit में क्या कहते हैं? उष्, उष्ट्र, उष्ट्र, उष्ट्र। हम लोग इसको पढ़ेंगे उष्ट्रः, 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 उष्ट्रः। उष्ट्रः मतलब ऊंट। बार बार हम लोग पढ़ेंगे उष्ट्रः। अब हम लोग देखते हैं बड़ी ऊ। पांच बार यहाँ पे भी कम से कम पांच बार हम लोग पढ़ेंगे। कितनी बार पढ़ेंगे? बड़ी ऊ से हम लोग देखते हैं कि क्या पढ़ेंगे। तो बड़ी ऊ से हम लोग पढ़ेंगे ऊर्णम, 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 ऊर्णम। कितनी बार पढ़ेंगे? कम से कम पांच बार पढ़ेंगे। बड़ी ऊ से ऊर्णम, बड़ी ऊ से क्या है यहाँ पे? ऊर्णम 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 ऊर्णम। क्या है ये ऊर्णम से? ऊर्णमा का मतलब है ऊन, घरों में जिसे स्वेटर बनाया जाता है। अब हम लोग देखते हैं री। री से क्या होता है? तो यहाँ देखते हैं री से ऋषि होता है। तो अब पढ़ने की कोशिश करेंगे हम लोग। री से ऋषि, ऋषि, ऋषे, ऋषि, ऋषि हिंदी में बोलते हैं और Sanskrit में बोलते हैं ऋषि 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 ऋषि। और इसके बाद क्या बोलते हैं हम लोग? क्या है इसके बाद? ए है, ए ए। ए से क्या होगा? ए से एला होगा, ए से एला होगा। एला मतलब क्या होता है? एला मतलब क्या होता है? एला मतलब होता है इलायची। एला मतलब क्या होता है? इलायची। तो हम लोग पढ़ेंगे इसको एला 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 एला। एला मतलब क्या होता है? एला मतलब होता है इलायची। ए ए ए से हम लोग क्या पढ़ेंगे? ए से हम लोग पढ़ेंगे इंद्रजालिकः। ये इंद्रजालिकः, ये इंद्रजालिकः क्या होता है? इंद्रजालिकः ये क्या होता है? तो इंद्रजालिका जो है ये यहाँ पे जादूगर होता है। तो हम लोग इसको पढ़ेंगे पांच बार। इसको पढ़ेंगे इंद्रजालिकः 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 इंद्रजालिकः। इंद्रजालिकः मतलब क्या होता है? इंद्रजालिकः मतलब जादूगर होता है। इंद्रजालिका मतलब जादूगर होता है। अब है ये दो बचे हुए हैं, जोर जोर से पढ़ेंगे हम लोग। ओ के बारे में पढ़ेंगे। ओ नेक्स्ट क्या है? ओ है, ओ। तो ये ओ को पांच बार हम लोग पढ़ेंगे। कितनी बार पढ़ेंगे ओ को? पांच बार पढ़ेंगे। ओ से ओष्ठः, ओष्ठः। ओष्ठः मतलब क्या होता है? ये ओठ को क्या कहते हैं? ओष्ठः, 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 ओष्ठः। ओठ को क्या कहते हैं? ओष्ठः, ओष्ठः, ओष्ठः। अब अंतिम में आता है औ। औ से क्या होता है? औ से औषधम, औषधि जिसको बोलते हैं, दवाइयां, दवाइयां को बोलते हैं औषधम। तो इसको पांच बार पढ़ेंगे हम लोग, जोर जोर से बोल के पढ़ेंगे। औषधम, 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 औषधम। तो इस प्रकार से देखते हैं हम लोग ये कक्षा प्रथम का प्रथम पाठ, जिसमें स्वर के बारे में दिया हुआ है। अ से अश्वः, आ से आम्रम, ई से इष्टिका, बड़ी से इक्षु, छोटी उ से उष्ट और बड़ी उ से ऊर्णम, री से ऋषि, ए से एला, एला मतलब इलायची, ए, ए से इंद्रजालिकः, इंद्रजालिका मतलब जादूगर, और ओ से आप जानते हैं ओष्ठः। आप अपना ओष्ठः कौन सा है आप दिखाइए, उंगली से पढ़ के दिखाइए कि आपका ओष्ठः कौन सा है, आपका ओठ कौन सा है। और जो दवाइयाँ आप खाते हैं उसको क्या कहते हैं? औषधि कहते हैं हिंदी में, और Sanskrit में बोलते हैं औष औषधम।
इंग्लिश में बोलते हैं मेडिसिन। तो पांच पांच बार आप इसको पढ़ के पढ़ेंगे और एक वीडियो बना के, पढ़ते हुए वीडियो बनाकर आप मेरे व्हाट्सएप पर भेजने का कष्ट करेंगे। सर्वप्रथम बोलेंगे, अपना नाम बोलेंगे, अपना कक्षा बोलेंगे, रोल नंबर बोलेंगे, उसके बाद बोलेंगे प्रथमः पाठः स्वरः अ से अश्वः, आ से आम्रमः, छोटी से इष्टिका। इस तरह से आप पूरे पेज को पढ़ेंगे और बार बार आप इसको लिखेंगे और पढ़ेंगे, लिखेंगे और पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे? अ से अश्वः, आ से आम्रम, ई से इष्टिका, बड़ी से इक्षु, छो, छोटी उ से उष्ट्रः, बड़ी उ से ऊर्णम। इस तरह से बार बार आप पढ़ेंगे और लिखेंगे और पढ़ते समय का वीडियो बनाकर आप मेरे व्हाट्सएप पर भेजेंगे। धन्यवाद, thank you.